नमस्कार, मैं राजमोहन, आप देख रहे हैं Bihari news. कोरोना को लेकर पूरी दुनिया वैक्सीन बनाने में बैठी है और पूरी दुनिया के लोग इस समय कोरोना वैक्सीन का इंतजार कर रहे हैं। लेकिन इससे जुड़ी एक बड़ी खबर अभी अभी सामने आई है कि रूस ने कोरोना की वैक्सीन बना ली है और उसे लॉन्च भी कर दी है। वहां के राष्ट्रपति, रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने खुद इस बात का ऐलान किया है कि वहां की हेल्थ मिनिस्ट्री और हेल्थ जो स्वास्थ्य विभाग है उससे अप्रूवल मिलने के बाद कोरोना की वैक्सीन को वहां पर लॉन्च किया गया है और कोरोना की जो वैक्सीन वहां बनी है उसका पहला टीका खुद राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन की बेटी को लगाया गया है। जी हां, तो ये एक बड़ी खबर है कि कोरोना की वैक्सीन दुनिया में पहली जो वैक्सीन है वो लॉन्च हो चुकी है जिसे रूस ने किया है। ये खबरें लगातार पिछले कुछ समय से चलती आ रही थी कि रूस ने कोरोना की वैक्सीन बना ली है और उसे जल्द से जल्द लॉन्च करेगा। आपको बता दें कि रूस के मॉस्को में एस मॉस्को गामलिया इंस्टीट्यूट है, उसने इस वैक्सीन को बनाया है। मिल रही खबर के अनुसार सितंबर महीने में बड़े पैमान, पैमाने पर रूस इस वैक्सीन का उत्पादन करेगा और अक्टूबर महीने में हर एक रूसी को, रूस में रहने वाले हर एक किसी को इस वैक्सीन का टीका लगाया जाएगा ताकि कोरोना से लड़ने में उनकी इम्यूनिटी बढ़ाया जा सके। आपको बता दें कि दुनिया में 100 से ज़्यादा कंपनियां कोरोना की वैक्सीन बनाने में लगी हुई हैं और अभी तक कोई भी, कोई भी कंपनी ऐसी नहीं है जो ये दावा ठोक सके कि उसने कोरोना की वैक्सीन बना ली है। लेकिन रूस ने अब सीधे-सीधे यह ऐलान कर दिया है कि उसने कोरोना की वैक्सीन बना ली है, लेकिन अब उसके इस दावे पर सवाल भी एक्सपर्ट्स खड़ा कर रहे हैं। डब्ल्यू एच ओ का कहना है कि रूस ने जो वैक्सीन बनाई है उसके बारे में उसने डब्ल्यू एच ओ को कोई जानकारी नहीं दी है, वो किस कैसे बनी है, क्या अप्रूवल है और कितने लोगों पर ट्रायल है, कितने लोगों पर नहीं है, इसका कोई भी आंकड़ा उसने डब्ल्यू एच ओ के साथ साझा नहीं किया है। वहीं इसके अलावा अमेरिका के जो संक्रामक रोग विशेषज्ञ हैं डॉक्टर एंथनी फॉसी, उन्होंने भी सवाल तो उठाया है लेकिन साथ में उम्मीद भी जताई है कि शायद रूस ने कोरोना की जो वैक्सीन है उसे लॉन्च करने से पहले जो टेस्टिंग की जो प्रक्रिया उसे पूरा किया होगा, क्योंकि रूस ने इस प्रक्रिया के बारे में किसी को कुछ भी अभी तक नहीं बताया है और ना ही कोई आधिकारिक आंकड़ा जारी किया है। तो यह एक बड़ा सवाल है कि रूस ने जो वैक्सीन बनाई है वो कितनी सुरक्षित है और लोगों को दिए जाने के बाद उसका कोई इफेक्ट या उसका कोई नकारात्मक प्रभाव लोगों पर तो नहीं पड़ रहा है। आपको बता दूं कि भारत में भी दो कंपनियां हैं जो कोरोना की वैक्सीन बनाने में जुटी हुई हैं और जिसमें से एक भारत बायोटेक उसने पहले फेज का ट्रायल पूरा कर लिया है फिलहाल और दूसरे फेज के ट्रायल में वो जाना चाहती है, उसकी तैयारी कर रही है। पहला फेज का जो ट्रायल था उसमें किसी भी प्रकार का कोई साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिला है। जिन वॉलंटियर्स पर इस वैक्सीन का ट्रायल किया गया है वो अभी तक सुरक्षित हैं और किसी भी प्रकार का नकारात्मक प्रभाव उनके ऊपर अभी तक नजर नहीं आया है। तो कहा जा सकता है कि भारत में भी जो वैक्सीन बनाने की जो भारत बायोटेक है वो अब दूसरे फेज में जाती नजर आ रही है। अच्छी खबर भारत के लिए भी है, लेकिन दुनिया के लिए फिलहाल एक ही अच्छी खबर है कि रूस ने कोरोना की वैक्सीन बनाई है जिसका उत्पादन वो सितंबर महीने से शुरू करेगी। तो खबरों में बने रहने के लिए देखते रहिए Bihari news. धन्यवाद।